नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो रेलवे के साइंस के बैचेस में हम लोगों ने हीट एंड टेम्परेचर स्टार्ट किया हुआ था। क्लास फाइव तक हम लोगों ने पूरा कंसेप्ट भी समझा, टेम्परेचर के कंसेप्ट के साथ न्यूमेरिकल पंद्रह सवाल हम लोगों ने कर लिए। अब हम लोग हीट को ख़त्म किया है कंसेप्चुअली, चीज़ों को देखा कि स्पेसिफिक हीट क्या होता है और लैटेंट हीट क्या होता है। तो अब हम लोग आज एकदम हर एक टाइप के दो दो सवाल को करेंगे, तो आपका स्पेसिफिक हीट और लेटेंट हीट से सवाल आपका नहीं छूटेगा। ये हंड्रेड टेन परसेंट मैं कह रहा हूँ। आप कहीं से भी किसी भी पब्लिकेशन के कितने भी बड़े टीचर का बुक उठा लीजिएगा, रेलवे हो चाहे टीसीएस का पूछा हुआ सवाल हो चाहे बीपीएससी का सवाल हो, आप बना पा रहे होंगे। बाकी आप जब इस क्लास को पूरा देखेंगे, जो पेड स्टूडेंट है उसका मैं रिवाइज़ करा दूंगा, जो यूट्यूब पे देख रहे होंगे मैं उनको काफ़ी चीज़ों को रिवाइज़ कराते हुए फिर मैं क्लास को न्यूमेरिकल जो आज आपका है उसको मैं वहाँ पे पहुँचूँगा। बाकी जो इंटरेस्टेड है हमारे एलपी कॉम्बो बैच जो फोर नाइन्टी नाइन में हमारे एप्लीकेशन पे चल रही है, मैथ स्पेशल टू नाइन्टी नाइन एकदम टीसीएस के सारे लेटेस्ट अपडेटेड जो अभी एसएससी ने पूछे हैं टीसीएस में, क्योंकि देखिए दो हज़ार उन्नीस के बाद रेलवे ने पेपर लिया नहीं, तो वो सारे चीज़ों को लक्ष्मण सर ने अरेंज करके आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। आप नंबर सिस्टम का वीडियो देखिए, यूट्यूब पे आ भी रहा है। और साइंस स्पेशल में हम कंटेंट दे रहे हैं, आपने कंटेंट देखा भी है, आपने प्यार भी दिया है। बाकी आप एक बार डेमो भी ले लीजिए, यूट्यूब पे भी है, आज का भी वीडियो देख करके आप डिसाइड कर सकते हैं। चलिए आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए क्लास को स्टार्ट कर लें उससे पहले हम लोगों ने जो आज हमें करनी है प्रैक्टिस स्पेसिफिक हीट और लेटेंट हीट, तो उस पर हम लोग थोड़ा सा एकदम थोड़ी थोड़ी बातें कर लेते हैं। स्पेसिफिक हीट यानी कि विशिष्ट ऊष्मा, हमने दो हीट की बात की थी, एक है आपका सेंसिबल हीट और एक है आपका विशिष्ट ऊष्मा जिसे हम कहते हैं स्पेसिफिक हीट। ठीक है, इसकी फॉर्मूला हमें पता है Q equals to M C delta T। लेकिन देखिए हम लोग जो न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे दो मेथड से, एक तो हम लोग अपना कंसेप्चुअल मेथड से सॉल्व करेंगे, कोई फार्मूला यूज़ नहीं करेंगे। दूसरे में हम लोग फार्मूला यूज़ करके आपको सिखा देंगे कि फार्मूला भी यूज़ किया जा सकता है। बाकी आपका कंसेप्ट क्लियर है तो डेफिनेशन से ही सारे न्यूमेरिकल्स बनाएंगे। तो संवेदनीय ऊष्मा हमने ये बतलाया था दो ऊष्मा, एक तो स्पेसिफिक हीट है यानी कि विशिष्ट ऊष्मा है, ये आपका स्पेसिफिक हीट है। संवेदनीय ऊष्मा का मतलब वो ऊष्मा जो किसी पदार्थ के तापमान को क्या करे, इंक्रीज कर दे। लेकिन स्पेसिफिक की जब बात होगी तो हम लोग यहाँ पर यूनिट मास की बात करेंगे, यानी कि एकांक द्रव्यमान की बात करेंगे। यानी कि हम लोग यहाँ पर जो भी पदार्थ लेंगे उस पदार्थ का यूनिट मास लेंगे, एक यूनिट लेंगे, एक केजी लेंगे या एक ग्राम लेंगे। तो एक ग्राम पदार्थ का तापमान एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इंक्रीज करने में जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी वह उस पदार्थ की स्पेसिफिक हीट कहलाएगी। मतलब समझा आपने, हमने ये कहा संवेदनीय ऊष्मा, ठीक है, एक है आपका संवेदनीय ऊष्मा और एक है आपका विशिष्ट ऊष्मा, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, ये भी ऊष्मा क्या कर रहा है, आपका तापमान को इंक्रीज कर रहा है, यानी कि ये वो ऊष्मा है जो किसी पदार्थ के टेम्परेचर को इंक्रीज कर दे, और ये भी पदार्थ के तापमान को इंक्रीज ही करेगा, ऐसा नहीं कि ये डिक्रीज करेगा या फिर कुछ भी चेंज नहीं लाएगा। ये भी इंक्रीज कर रहा है, ये भी इंक्रीज कर रहा है, लेकिन यहाँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ है विशिष्ट की, यानी कि स्पेसिफिक हीट की बात होगी, यानी कि यूनिट मास की, यानी कि यहाँ पर ये क्या कर रहा है, वो पदार्थ का तापमान को इंक्रीज कर रहा है, लेकिन यहाँ पे पदार्थ का कितना यूनिट मास को, यानी कि एक केजी पदार्थ का एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को इंक्रीज करने में जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है वह उस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा कहलाती है। एग्जाम्पल जैसे कि वाटर की अगर बात की जाए तो वाटर की स्पेसिफिक हीट होती है वन कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस। इसका मतलब क्या है, इसको समझिए। इसका मतलब ये है कि एक ग्राम पानी, देखिए एक ग्राम पानी का तापमान एक डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करने के लिए हमें कितनी ऊष्मा की आवश्यकता है, एक कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता है। तो ये है पानी की विशिष्ट ऊष्मा, यानी कि specific heat of water one calorie per gram degree Celsius, ठीक है। जब बहुत डिटेल हम लोगों ने क्लास में डिस्कशन किया इसके एग्जाम्पल के साथ भी, सारे हमने आपको एग्जाम्पल भी दिए थे, रेगिस्तान में गर्म हवाएं, ठंडी हवाएं, ये सारी चीज़ें। अब बात करते हैं लैटेंट हीट यानी कि गुप्त ऊष्मा। नाम में यहाँ पर गुप्त यानी कि कुछ चीज़ें यहाँ गुप्त हो रही होगी, तो ये ऊष्मा भी क्या करेगी, यहाँ भी ऊष्मा है भाई, यहाँ भी ऊष्मा देखा, यहाँ भी ऊष्मा देखा। संवेदनीय ऊष्मा ने टेम्परेचर इंक्रीज किया, विशिष्ट ऊष्मा ने भी टेम्परेचर इंक्रीज किया, लेकिन इनके बीच डिफरेंस ये रहा कि ये यूनिट मास की बात करती है, यानी एक के जी एक ग्राम की यहाँ पर बात होती है। यहाँ भी ऊष्मा है तो यहाँ भी क्या होगा, आपका टेम्परेचर इंक्रीज होगा नहीं, यहाँ टेम्परेचर आपका ये ऊष्मा क्या करता है, इंक्रीज ना करता ना ही डिक्रीज करता, कांस्टेंट यानी कि टेम्परेचर आपकी नियत रहती है। ये ऊष्मा क्या करती है, आपकी जो अवस्था है यानी आपकी जो स्टेट है, अवस्था, अवस्था में क्या करता है, परिवर्तन लाता है, अवस्था में क्या करता है, चेंज लाता है। यानी कि सॉलिड स्टेट हो गया एक, आपका लिक्विड स्टेट हो गया और एक आपका गैस स्टेट, यानी कि सॉलिड को लिक्विड में बदलेगा, लिक्विड को गैस में बदलेगा। कहने का मतलब ये है कि ये आपके पास एक बर्फ है, ठीक है, जीरो डिग्री सेल्सियस पे आपका क्या है, ये बर्फ है, ठीक है। आपने हीट दिया, आपने हीट दिया और यहाँ पर आपने एक थर्मामीटर लगाया, तो आप जब हीट हीट देने से पहले थर्मामीटर ने कितना रीडिंग शो किया, जीरो डिग्री सेल्सियस। जब आपने हीट प्रोवाइड किया तब भी ये थर्मामीटर जीरो डिग्री सेल्सियस ही शो किया। तो देखिए ये ऊष्मा गई कहाँ, ये ऊष्मा गुप्त हो गई इस थर्मामीटर के नज़र से, इसलिए इसका नाम पड़ा गुप्त। और ये ऊष्मा क्या करने लगी, इस बर्फ के स्टेट को चेंज करने में लग गई, यानी कि उसका जो सॉलिड स्टेट था उसको अब पानी में बदलने लग गई। और ये पानी का टेम्परेचर भी कितना होगा, जीरो डिग्री सेल्सियस। मतलब ये कि ये जो एक बीकर है, इस बीकर में हमने इस प्रकार से स्टोन आइस ले लिया है, ठीक है, और हमने जब इसमें हीट प्रोवाइड किया तो इस बर्फ़ का जो तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस था, ये बर्फ़ अब पिघलने लग गया ये ऊष्मा के कारण, यानी कि ये ऊष्मा क्या करने लगा, इसके स्टेट को चेंज करने में लग गया, ना कि उसके टेम्परेचर को इंक्रीज करने में। एक मिनट, मैंने ये कहा कि एक बीकर ले लिया, यहाँ पे बहुत सारे बर्फ़ है, इस बर्फ़ का तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस है। जैसे मैंने हीट प्रोवाइड किया तो ये बर्फ़ क्या हो गया, आय पानी में बदलने लग गया, यानी ये ऊष्मा क्या करने लगा, इसके स्टेट को चेंज करने में लग गया, सॉलिड से लिक्विड में बदलने लग गया। ये ऊष्मा क्या करने लग गया, इसके स्टेट को चेंज करने में लग गया, ठीक है, इसके स्टेट को चेंज करने में लग गया, उसके हीट, उसके टेम्परेचर में कोई भी चेंज नहीं आई। तो वो ऊष्मा जो किसी पदार्थ के तापमान को बिना चेंज किए हुए उस पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन ला दे, उसे हम लोग क्या कहते हैं, लेटेंट हीट कहते हैं। यहाँ तक क्लियर है। इसका फॉर्मूला हम लोग ने पढ़ा है स्पेसिफिक हीट का एम सी डेल्टा टी, ठीक है, और इसका फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा है Q equals to M latent heat, ठीक है। बाकी इसमें दो वर्ड हम भी हम लोग और सीख लेते हैं, यहाँ पे क्लियर कर ही लेते हैं, रिवाइज हो जाएगा आपका। लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन और एक है आपका लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। मतलब क्या, ये आपका है स्पेसिफिक, ये भी है आपका स्पेसिफिक, यानी specific latent heat of fusion मतलब क्या कि गलन की गुप्त ऊष्मा। तो गलन की जो गुप्त ऊष्मा कहने का मतलब क्या, इसका मतलब ये कि वह ऊष्मा जो बर्फ को किसमें बदल दे, पानी में बदल दे, ठीक है ना। लेकिन टेम्परेचर क्या होगा, टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, स्टेट केवल चेंज हो रहा है। क्या चेंज हो रहा है, स्टेट। और ये वो ऊष्मा है जो पानी को भाप में बदल दे, लेकिन टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। क्या चेंज होगा, स्टेट चेंज होगा। तो बर्फ है तो कितना तापमान, जीरो डिग्री सेल्सियस, और इसका तापमान पानी का भी कितना होगा, जीरो डिग्री सेल्सियस, क्योंकि टेम्परेचर तो कांस्टेंट रहेगा, केवल स्टेट चेंज हो गया। पानी जो आपके हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे थी, इसके स्टेट को चेंज कर दिए हम लोग इसमें भाप में बदल दिए। अब इस भाप का भी टेम्परेचर कितना होगा, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, लेकिन स्टेट चेंज हो गया, ये आपका लिक्विड स्टेट में था और ये अब आपका गैसियस स्टेट में आ गया। समझ में आ गया। तो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन मतलब कि वह ऊष्मा जो पानी को भाप में बदल दे, और लेटेंट ऑफ फ्यूजन यानी कि गलन की गुप्त ऊष्मा मतलब वह ऊष्मा जो एक ग्राम बर्फ को किसमें बदल दे, पानी में बदल दे, ठीक है। यानी कि वो ऊष्मा जो बर्फ को पिघालने में मदद करती है उसे हम लोग कहते हैं latent of heat of fusion, यानी कि गलन की गुप्त ऊष्मा। इसकी वैल्यू होती है अस्सी कैलोरी पर ग्राम। अब इसका मतलब समझिए, इसका मतलब ये कि एक ग्राम बर्फ को पिघालने में आपको कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी, अस्सी कैलोरी। तो देखिए बर्फ सॉलिड स्टेट में है, पिघल गया लिक्विड स्टेट में, तो स्टेट चेंज हुआ ना। उसी प्रकार लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन का वैल्यू होता है पाँच सौ चालीस कैलोरी पर ग्राम। इसका मतलब समझिए, कि एक ग्राम पानी जो कितने डिग्री सेल्सियस पर, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है, तो एक ग्राम पानी जो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस में है उसको भाप में बदलने के लिए कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी, 540 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होगी। तो इसका भी तापमान कितना है भाप का, 100 डिग्री सेल्सियस। तो टेम्परेचर इंक्रीज नहीं हुआ, लेकिन पानी जो लिक्विड स्टेट में था अब ये आपका गैसियस स्टेट में, तो लिक्विड से गैस के स्टेट में चेंज हो गया। तो पानी को भाप में बदलने के लिए जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है कितनी, 540 कैलोरी। यहाँ तक चीज़ें क्लियर है। अब हम लोग आते हैं न्यूमेरिकल पे। पहला सवाल, the amount of heat required to convert 8 gram water at 100 degree Celsius into steam of 100 degree Celsius. 8 gram पानी को, ठीक है ना, कोई पानी है, पानी की मास कितनी है 8 ग्राम, यानी 8 ग्राम पानी को जिसका तापमान 100 डिग्री सेल्सियस है, यहाँ इंग्लिश में मैंने लिखा है, यहाँ पे मिस हो गया है, यहाँ लिखना चाहिए था, छूट गया है। यहाँ देखिए इंग्लिश में पढ़िए, the amount of heat required, कितना ऊष्मा की आवश्यकता होगी जो कन्वर्ट करेगी 8 ग्राम पानी जो 100 डिग्री सेल्सियस पे है और किस में बदलेगी, स्टीम में, और स्टीम का तापमान कितना है 100 डिग्री सेल्सियस। तो कोई पानी जो 100 डिग्री सेल्सियस में है उसको 100 डिग्री सेल्सियस पर भाप में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा, तो ये ऊष्मा सबसे पहले आपको ये पता करना होगा कि आवश्यक ऊष्मा में कि कौन सी ऊष्मा, ऊष्मा की बात हो रही है, संवेदनीय ऊष्मा की बात हो रही है। तो संवेदनीय में हमने कुछ चीज़ें फार्मूला पढ़ा नहीं तो इसको हटाइए कि स्पेसिफिक हीट या फिर लेटेंट हीट। तो यहाँ देखिए पानी है, पहले पानी की यहाँ पे मैं एक फिगर बनाऊँ, ये आपका पानी है, ठीक है, पानी है कितना, 8 ग्राम पानी है। अब बोला गया इस पानी को हम लोग क्या कर रहे हैं, हीट दे रहे हैं। ये क्या दे रहे हैं हम लोग, हीट दे रहे हैं। तो 8 ग्राम पानी जिसका तापमान 100 डिग्री सेल्सियस है और ये किस में बदल जा रहा है, स्टीम में, यानी कि भाप में बदल जा रहा है, और भाप में बदल रहा है उसका तापमान कितना, 100 डिग्री सेल्सियस। तो देखिए तापमान यहाँ भी सेम है और तापमान यहाँ भी सेम है, लेकिन स्टेट जो लिक्विड स्टेट में था अब ये किस चेंज में चेंज हो गया, गैस में। यानी ये कौन सी उष्मा होगा, टेम्परेचर कांस्टेंट है, स्टेट चेंज हो रहा है, यानी यहाँ पर हम बात कर रहे होंगे लेटेंट हीट की बात कर रहे होंगे। तो पहले मेथड में हम लोग यूज़ करेंगे, मैंने जैसे ही कहा कि आपको पहला मेथड हम लोग डेफिनेशन कंसेप्चुअली सॉल्व करेंगे, यानी फर्स्ट मेथड हम लोग सॉल्व करते हैं, फिर फार्मूला से सॉल्व कर ही लेंगे। क्वेश्चन थोड़ा सा हाइड करते हैं इंग्लिश में। चलिए 8 ग्राम पानी की यहाँ पर बात है कि 8 ग्राम पानी को 100 डिग्री सेल्सियस पर भाप में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की आवश्यकताएं बतलाने की कितनी ऊष्मा की आवश्यकता है। तो ऊष्मा हम समझ गए कौन सी ऊष्मा की बात हो रही है, लेटेंट हीट की। तो क्या चीज में बदल रहा है, पानी भाप में बदल रहा है, ठीक है, पानी भाप में बदल रहा है। और अभी मैंने आपको बतलाया भी था, देखिए यहाँ पर कि पानी भाप में बदलेगा, यानी कि कौन सी ऊष्मा, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, वह ऊष्मा जो पानी को भाप में बदल दे। तो पानी को भाप में बदलने के लिए, यानी 1 ग्राम पानी को भाप में बदलने के लिए कितनी ऊष्मा की आवश्यकता थी, 540 कैलोरी। बस यही डेफिनेशन का ही तो यहाँ इस्तेमाल है। चलिए हमें क्या पता है कि specific, specific latent heat of vaporisation क्या है आपका, 540 कैलोरी पर ग्राम। इसका मतलब क्या, हमें इसका मतलब ये कि एक ग्राम पानी, ठीक है ना, एक ग्राम पानी को भाप में बदलने के लिए, भाप में बदलने के लिए, एक ग्राम पानी को भाप में बदलने के लिए कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है? 540 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होती है, ठीक है। हमें कितने पानी को बद-, ग्राम पानी को बदलना है? 8 ग्राम पानी को, यानी हमने एक में आ-, 8 मल्टीप्लाई कर दिया, तो 8 ग्राम पानी को भाप में बदलने के लिए, ठीक है ना, तापमान नियत है क्योंकि यहाँ पे पानी भी का भी तापमान 100 डिग्री सेल्सियस है और गैस में जो भाप में बदला है उसका भी तापमान 100 डिग्री सेल्सियस है, तो पानी का तापमान भी 100 डिग्री सेल्सियस और वेपर का भी तापमान 100 डिग्री सेल्सियस है। तो 8 ग्राम पानी को बदलने में कितना लगेगा? 540 गुना 8 कर देंगे कैलोरी, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो आठ जीरो आठ चौके बत्तीस, आठ पचे चालीस, तीन तैंतालीस, चार हज़ार तीन सौ बीस कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होगी। लेकिन अब उस आपको देखना है कि ऑप्शन कैलोरी में है या फिर किलो कैलोरी में। किलो कैलोरी में हो जाएगा 4.320 किलो कैलोरी, या फिर आपका जूल में तो नहीं है। तो देखिए एक कैलोरी इक्वल्स टू होता है 4.2 जूल, यानी एक कैलोरी इक्वल्स टू 4.2 जूल, तो आपके पास कितना कैलोरी है? 4320 कैलोरी है, ठीक है। 4320 कैलोरी है तो 4.2 से मल्टीप्लाई कर देंगे 4320, ये आपका जूल पे आंसर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। ये रहा डेफिनेशन मेथड से। अब हम लोग चलते हैं सेकेंड मेथड से। क्यू इक्वल्स टू क्या होता है? मास इनटू लेटेंट हीट होता है, यही फॉर्मूला होता है लेटेंट हीट का। अब लेकिन लेटेंट हीट किसका लेंगे, वेपराइजेशन का या फ्यूजन का? यानी कि गलन की गुप्त ऊष्मा, बर्फ पानी में बदल रहा है या पानी भाप में बदल रहा है, तो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन लेंगे, ठीक है। मास कितना दिया है? 8 ग्राम। लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन यानी कि भाप, पानी को भाप में बदलने के लिए कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है? 540 कैलोरी पर ग्राम, ठीक है। ग्राम से ग्राम कट गया, 8 से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वही आ जाएगा 4320 कैलोरी। कैलोरी में है, किलो कैलोरी में है या फिर जूल में है, ये आप देख लेंगे। अब चलते हैं दूसरे सवाल पे। दूसरा सवाल भी सेम टाइप पे लेटेंट हीट का मैंने लिया, यानी ये दो सवाल के बाद आपका लेटेंट हीट का कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। फिर स्पेसिफिक हीट का करेंगे दो सवाल, और फिर स्पेसिफिक और लेटेंट हीट को कंबाइन करके करेंगे, और फिर हम लोग कंबाइन करने के साथ साथ फिर हम लोग आइस को माइनस डिग्री सेल्सियस पे ले जाके करेंगे, उस पर हम लोग आते हैं। चलिए दूसरा सवाल में ये बोला गया है कि the amount of heat required to convert 5 K G water of 100 degree Celsius into steam at 100 degree Celsius, यानी कि आपको बतलाना है कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी कन्वर्ट करने के लिए। 5 केजी पानी है जो 100 डिग्री सेल्सियस पे है और किस में बदलना है, भाप में बदलना है, उस भाप की भी तापमान कितना है, 100 डिग्री सेल्सियस, यानी कि 5 केजी जल जो 100 डिग्री सेल्सियस पे है उसको 100 डिग्री सेल्सियस भाप में बदलने के लिए ऊष्मा की आवश्यकता। तो पहले कौन सी ऊष्मा की बात हो रही है इसको हम लोग समझते हैं। तो आपको दिया गया है क्या, आपको दिया गया है 5 केजी वाटर है, यानी यहाँ पर पानी दे दिया गया है। ये पानी कितना है, 5 केजी है, पानी, और इसका तापमान कितना दिया हुआ है, 100 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अब इसको आपने हीट दिया है, अभी मुझे नहीं पता ये कौन सी हीट है। अब ये पानी क्या चीज़ में बदल गई, स्टीम में बदल गया, यानी कि भाप में बदल जाती है, ठीक है। अब ये भाप में बदल गई, इसका भी तापमान कितना, 100 डिग्री सेल्सियस। तो देखिए ये आपका चेंज हो गया गैस में और ये आपका था लिक्विड स्टेट में, यानी यहाँ पे तापमान कांस्टेंट है, यहाँ भी तापमान देखिए कांस्टेंट 100 डिग्री सेल्सियस, लेकिन स्टेट में चेंज हो रहा है, यानी कि यहाँ पे कौन सी हीट की बात हो रही है, लेटेंट हीट की बात हो रही है। तो सिंपल सा सवाल है, यानी हमें पता है कि क्या पता है, एक ग्राम पानी को, ठीक है ना, एक ग्राम पानी को भाप में बदलने के लिए, एक ग्राम पानी को भाप में बदलने के लिए कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है, 540 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होती है। लेकिन आपको यहाँ कितना मास दिया है, 5 केजी। तो देखिए यहाँ केजी है तो मास 5 केजी में है, तो क्या आप इसको ग्राम में नहीं बदल लेंगे, 5 इंटू वन थाउजेंड करेंगे तो ये आपका ग्राम में चेंज हो, यानी 5000 हो गया। यानी एक ग्राम को हम अगर 5000 से मल्टीप्लाई कर दे तो ये आपके पास कितना आ गया, 5000 ग्राम पानी आ गया आपके पास। तो 5000 ग्राम पानी को भाप में बदलने के लिए कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी, 540 गुना 5000 आप कर देंगे, इतनी कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होगी। मल्टीप्लाई कर लेते हैं, चार जीरो हो जाएगा, एक दो तीन चार, पाँच चौके बीस का जीरो, हाथ में बचा दो, पाँच छः पच्चीस, दो सत्ताईस। देखिए आप लोग कैलकुलेशन देख लीजिएगा एक बार, जल्दबाजी में गलती हो सकती है। ये कैलोरी में आंसर हो जाएगी। बाकी किलो कैलोरी की बात की जाए तो तीन जीरो हटा लेंगे तो सत्ताईस किलो कैलोरी हो जाएगी। और अगर जूल में बात होगी तो वन कैलोरी इक्वल्स टू होती है फोर पॉइंट टू जूल, तो कितना कैलोरी, इतना कैलोरी में आप फोर पॉइंट टू से मल्टीप्लाई करेंगे वो आपका आंसर हो जाएगा। ये है पहला मेथड। हम लोग चलते हैं दूसरे मेथड में। सेकेंड मेथड हमें पता है क्यू इक्वल्स टू क्या होता है, मास इनटू लेटेंट हीट। अच्छा ये लेटेंट हीट क्या होगा, वेपराइजेशन या फ्यूजन, यानी गलन की गुप्त ऊष्मा या फिर आपकी वाष्पन की गुप्त ऊष्मा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, पानी भाप में बदल रहा है, यानी कि वेपराइजेशन हो गया। मास कितना है, ग्राम में इसको कन्वर्ट किए तो 5000 ग्राम हो गया आपका। और लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन कितना है, 540 कैलोरी पर ग्राम, ठीक है। ग्राम से ग्राम कट जाएगा, इसको सॉल्व करिएगा, यही आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गया लेटेंट हीट का कंसेप्ट क्लियर। अब हम लोग बात करेंगे स्पेसिफिक हीट की। तीसरा सवाल, heat required to increase the temperature. देखिए यहाँ पे साफ साफ लिख दिया गया है इंक्रीज द टेम्परेचर, यानी टेम्परेचर इंक्रीज करने के लिए कितनी हीट की आवश्यकता। तो टेम्परेचर इंक्रीज अगर हो रहा है यानी स्पेसिफिक हीट की बात हो रही है, क्योंकि स्पेसिफिक हीट में हमने देखा था कि टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा था, स्टेट चेंज नहीं हो रहा था। यानी heat required to increase the temperature of hundred gram water from 30 degree Celsius to 80 degree Celsius, यानी कि 100 ग्राम पानी के तापमान को 30 डिग्री सेल्सियस से बढ़ाकर 80 डिग्री सेल्सियस करने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा आपको बतलानी है।
बहुत ईजी सवाल है। आपसे ये पूछा गया है, देखिए सारे सवाल आपके आए हुए हैं। <clears throat> आपके पास कोई पानी है, ये पानी है कितनी, 100 ग्राम पानी है आपके पास, ठीक है। ये 100 ग्राम पानी है जिसका तापमान आपको दे दिया गया है 30 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। 30 डिग्री सेल्सियस दे दिया है यहाँ पर पानी का तापमान, और बोला गया है कि इसको हम लोग हीट दे रहे हैं। तो हीट दे रहे हैं, कौन सा हीट होगा, ये आपका स्पेसिफिक हीट होगा क्योंकि तापमान इंक्रीज हो रहा है। तो अब ये पानी का तापमान कितना हो गया, 100 ग्राम पानी का तापमान जो है अब जो हो गया है हीट देने के कारण 80 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। टी टू हो गया 80 डिग्री सेल्सियस। तो देखिए ये पानी कौन सा स्टेट में, लिक्विड स्टेट में है, और यहाँ भी पानी है यानी ये भी लिक्विड स्टेट, यानी कि स्टेट चेंज है, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है यानी स्पेसिफिक हीट। तो स्पेसिफिक हीट कहने का मतलब ये कि टेम्परेचर चेंज होगा, स्टेट कांस्टेंट रहेगा। तो हमें क्या पता है, पानी है तो स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर क्या होता है, 1 कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस। पहले हमें बताइए कि टेम्परेचर में कितना चेंज हुआ, तो डेल्टा टी आप निकाल सकते हैं, T two minus T one, यानी कि 80 माइनस 30 कितना का चेंज हुआ, यानी कितना इंक्रीज हुआ, 50 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज हुआ। 30 से 80 हुआ यानी 50 डिग्री सेल्सियस का इंक्रीज हुआ। पानी है ना, पानी। अब हमें क्या पता है स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर, तो पहला मेथड तो हम फार्मूला यूज़ नहीं करेंगे, कंसेप्ट से ही सॉल्व करेंगे। दूसरे में हम आपको फार्मूला से करवा देंगे, जो हर एक टीचर करता भी है। देखिए स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर यानी क्या है कि 1 ग्राम पानी का तापमान, ठीक है ना, 1 ग्राम पानी का तापमान 1 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करने में हमें कितनी उसमें क्या आवश्यकता होती है, 1 कैलोरी। अब हमें कितना पानी है हमारे पास, 100 ग्राम पानी, यानी कि 100 से मल्टीप्लाई हम यहाँ पे कर दिए तो 100 ग्राम पानी हो गया हमारे पास। 100 ग्राम पानी का तापमान हमें कितना इंक्रीज करना है, 50 डिग्री सेल्सियस। तो 50 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज कर दिए तो हम यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं 1 गुना 50 गुना 100, तो इतना ऊष्मा की आवश्यकता होगी। समझ में आया? 1 ग्राम पानी में कितनी आवश्यकता है ऊष्मा की, 1 कैलोरी। एक पानी का अगर 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो 1 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होगी। तो 100 ग्राम पानी के लिए हमें कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी, अगर 50 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करना है तापमान, तो 100 को 50 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, तीन जीरो पाँच एकम पचास, पाँच हज़ार कैलोरी या फिर 5 किलो कैलोरी, या फिर जूल में रहेगा तो 1 calorie equals to 4.2 joule. तो 1 कैलोरी इक्वल्स टू 4.2 जूल, तो 5000 कैलोरी में कितना जूल हो जाएगा, 4.2 इंटू पाँच हज़ार, इतना जूल। क्लियर हो गया। एक और टाइप इसका कर लेते हैं, एक मिनट, इसका फॉर्मूला भी करवा ही देते हैं, फॉर्मूला बेस्ड भी सीख ही लीजिए। स्पेसिफिक हीट का फॉर्मूला क्या होता है, एम सी डेल्टा टी, ठीक है। स्पेसिफिक मास कितना दिया आपके पास, 100 ग्राम। स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर कितना होता है, चलिए इसको पूरा यूनिट से आपको बनाते हैं। मास कितना है आपका, 100 ग्राम है, ठीक है, 100 ग्राम है। स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर कितना होता है, अभी मैंने आपको बताया स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर, एक मिनट कहाँ गया, अभी मैंने आपको बताया स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर कितना था, 1 कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस होता है ना जी।
अभी मैं रिवाइज भी कराया, अभी भी बताया। तो स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर कितना होता है, वन कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस। अगर आप बोलेंगे कि सर यहाँ पानी ना देके बोल देता एक सौ ग्राम लोहे को, यहाँ ऐसे आपके पास क्वेश्चन या अभी आपके पास आएगा भी जी, दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ आपको बोलेगा कि 100 ग्राम लोहे का तापमान 30 डिग्री सेल्सियस से 80 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने में हमें कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी, तो उस केस में हम लोग लोहे का क्या लिखेंगे, तो एग्जाम में आपको दे देगा कि लोहे का स्पेसिफिक हीट कितना होता है, यानी कि एक ग्राम लोहे का तापमान एक डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करने के लिए कितनी ऊष्मा की आवश्यकता है, ये आपको एग्जाम में दे दिया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ इसको बनाते हैं। तो एम मास कितना है, सौ ग्राम पानी है, सी यानी पानी का स्पेसिफिक हीट, यानी कि पानी एक ग्राम पानी को एक डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करने के लिए कितनी उसमें क्या आवश्यकता है, एक कैलोरी। और डेल्टा टी कितना चेंज है तो 50 डिग्री सेल्सियस। तो डिग्री सेल्सियस से डिग्री सेल्सियस कट गया, ग्राम से ये ग्राम कट गया, यहाँ से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 5000 कैलोरी। ठीक है, दूसरे टाइप पे आते हैं। चौथा सवाल देखिए, वही सवाल है जो मैंने आपके बोला कि आपको डाउट आएंगे। Heat required to increase the temperature, temperature increase करना यानी कौन सी हीट होगी, स्पेसिफिक हीट होगी। Heat required to increase the temperature of a metal, कोई धातु है उसका आपको तापमान इंक्रीज करना है, उस ता, उस मेट उस धातु का हम लोग कितना ले रहे हैं, दस ग्राम मास ले रहे हैं, उसका टेम्परेचर इंक्रीज करना है साठ डिग्री सेल्सियस से एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस, यानी कितना टेम्परेचर में चेंज हो रहा है, साठ डिग्री सेल्सियस का। तो आप बतलाइए कितनी हीट की आवश्यकता होगी। तो आप कहेंगे कि सर हमने स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर याद कर रखा है केवल एक कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, तो यहाँ मेटल दिया है, तो मुझे ये नहीं पता कि ये मेटल की विशिष्ट ऊष्मा क्या है, मतलब कि ये मेटल का अगर हम लोग एक ग्राम लेंगे तो इस एक ग्राम मेटल का तापमान अगर हमें एक डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करना होगा तो उसके लिए हमें कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी ये नहीं पता है। तो अब हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए यहाँ आपको एग्जाम में दे दिया रहेगा specific heat of metal 0.3 calorie per gram degree Celsius, यानी कि ये जो मेटल है इस मेटल का अगर हम लोग एक ग्राम लेते हैं और इस एक ग्राम मेटल का अगर एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इंक्रीज करना है तो इसके लिए हमें 0.3 कैलोरी की ऊष्मा की आवश्यकता होगी। ठीक है, तो इसको अब हम लोग आराम से बना लेंगे इस क्वेश्चन को। कैसे, तो देखिए हमें यहाँ पे दे दिया गया स्पेसिफिक हीट ऑफ मेटल, ठीक है, स्पेसिफिक हीट ऑफ मेटल दे दिया गया है कितना, 0.3 कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस। इसका मतलब ये कि एक ग्राम जो मेटल हम लोग लेंगे उसका तापमान अगर एक डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करना है तो हमें कितनी उसमें क्या आवश्यकता होगी, 0.3 कैलोरी। ठीक है, यही दिया हुआ। और हमारे पास कितना मेटल है, कितना ग्राम है, 10 ग्राम है, तो यहाँ पे 10 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 10 ग्राम मेटल का तापमान हमें कितना इंक्रीज करना है, तो 60 से 120, यानी कि 60 डिग्री सेल्सियस से 120 डिग्री सेल्सियस चेंज करना है, तो कितना चेंज इन टेम्परेचर है, 60 डिग्री सेल्सियस का। तो 10 ग्राम मेटल का अगर तापमान हमें 60 डिग्री सेल्सियस चेंज करनी है तो कितनी कैलोरी उसमें क्या आवश्यकता होगी, 0.3 गुना 60 गुना 10, ये हो जाएगा इतना कैलोरी। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, 0.3 गुना 60 गुना 10, इससे एक पॉइंट हटाएंगे तो ये 10 से ये 10 हट गया, तो छः तिया अट्ठारह यानी 180 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होगी। समझ में आया? हमने ये कहा कि आपके पास ये कोई एक मेटल है, ठीक है, इस मेटल का तापमान जो है अभी 60 डिग्री सेल्सियस है और कितना ग्राम है, तो 10 ग्राम है मेटल, ठीक है, 10 ग्राम मेटल है। इसको हमने हीट दिया, हीट देने के बाद ये कौन सी हीट थी, स्पेसिफिक हीट, क्योंकि इस मेटल का तापमान क्या हो गया, जो सॉलिड में है अभी भी सॉलिड है, स्टेट चेंज नहीं हुआ है, टेम्परेचर चेंज हो गया 60 डिग्री सेल्सियस से 120 डिग्री सेल्सियस। मास कितना, 10 ग्राम। तो आप बताइए कि कितना आपको हीट की आवश्यकता है। तो हमें ये दे दिया गया कि स्पेसिफिक हीट हीट ऑफ जो मेटल है वो है 0.3 कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, यानी एक ग्राम मेटल का तापमान एक डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करने के लिए हमें 0.3 कैलोरी उसमें क्या आवश्यकता होगी। तो इसलिए हमने आराम से बना लिया कि एक ग्राम मेटल का तापमान अगर एक डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करना है तो 0.3 कैलोरी उसमें लग रही है। तो 10 ग्राम की अगर बात करेंगे और कितना टेम्परेचर इंक्रीज करना है तो 60 से 20 120 जा रहा है, यानी 60 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करना है तो 0.3 इंटू साठ इंटू दस करेंगे, इसको सॉल्व करने पे 180 कैलोरी आएगा आंसर। ये हो गया एक मेथड। दूसरा मेथड फॉर्मूला से हम लोग सॉल्व कर लेते हैं सेकेंड मेथड से। क्यू इक्वल्स टू होता है एम सी डेल्टा टी, ठीक है। तो मास कितना दिया हुआ है आपके पास, 10 ग्राम। सी की वैल्यू कितनी दी हुई है, 0.3 कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, ठीक है। और चेंज इन टेम्परेचर कितना है, 60 डिग्री सेल्सियस। डिग्री सेल्सियस से डिग्री सेल्सियस, ग्राम से ये ग्राम कट जाएगा और इसको आप सॉल्व कर लें, 10 गुना 0.3 कैलोरी गुना 60, ठीक है। तो इसको आप जब सॉल्व करेंगे तो वही चीज़ आएगा 180 कैलोरी, किलो कैलोरी जूल आप देख लेंगे। यहाँ तक समझ में आ गया। यानी चौथा सवाल आपका बन गया कि 10 ग्राम जो द्रव्यमान की जो धातु है इसका तापमान को अगर 60 से 120 डिग्री करना है तो उसको कितनी उसमें क्या आवश्यकता होगी पता चल गया, क्योंकि ये चीज़ आपको एग्जाम में मिल जाएगा, इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना, ठीक है। अब पांचवें सवाल पे आते हैं कि पांचवा सवाल आपसे क्या बोल रहा। पांचवा सवाल भी इसी स्पेसिफिक हीट का है, तो इस पांच सवाल से आपका पूरा स्पेसिफिक हीट का कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा और लेटेंट हीट का भी क्लियर हो जाएगा। Heat required to increase the temperature of 0.5 kg water. यहाँ पूछा heat required to increase the temperature of 0.5 kg water. यहाँ क्या बोला है कि कितनी उष्मा की आवश्यकता होगी, इंक्रीज करना है टेम्परेचर को, यानी टेम्परेचर को इंक्रीज करना है, स्पेसिफिक हीट की बात हो रही होगी, ठीक है। क्योंकि स्पेसिफिक हीट क्या करता है, टेम्परेचर को इंक्रीज करता है। कितने पदार्थ की क्वांटिटी क्या होगी, एक यूनिट की बात होगी, एकांक द्रव्यमान की बात होगी, यूनिट मास की बात होगी। लेकिन लेटेंट हीट में क्या होता है, वो टेम्परेचर को तो इंक्रीज नहीं करता है लेकिन स्टेट में परिवर्तन करता है। तो यहाँ लिख दिया गया increase the temperature, specific heat की बात होगी। तो heat required to increase the temperature of 0.5 kg water, यानी आपके पास पानी है 0.5 kg, उसका तापमान आपको इंक्रीज करना है 15 से 75 डिग्री सेल्सियस। 0.5 kg पानी के तापमान को 15 डिग्री सेल्सियस से बढ़ाकर 75 डिग्री सेल्सियस करने के लिए आवश्यक ऊष्मा क्या होगी, आपको ये बतलाना। आपको ये बोला गया है कि आपके पास यहाँ पर पानी है, ठीक है, ये पानी है, ये पानी है और ये पानी का मास दिया हुआ है 0.5 केजी, ठीक है, जिसका तापमान है 15 डिग्री सेल्सियस। अब आप इसको क्या किए हैं, हीट प्रोवाइड किए हैं। हीट प्रोवाइड करने के बाद ये पानी पानी ही है, यानी ये लिक्विड स्टेट में भी है और ये अभी लिक्विड स्टेट में ही है, यानी कि स्टेट चेंज नहीं हुआ। आपने हीट दिया है, कौन सा हीट होगा, स्पेसिफिक हीट होगा, क्योंकि ये पानी ही रह गया, लिक्विड स्टेट में ही है और ये 0.5 केजी है और तापमान इसका चेंज हो गया 15 से कितना हो गया, 15 से आपका 75 डिग्री सेल्सियस। देख सकते हैं 15 से 75 डिग्री सेल्सियस हो गया। तो 15 से अगर 75 डिग्री सेल्सियस हो गया तो हमें पहले बतलाइए चेंज इन टेम्परेचर कितना आया, 75 माइनस 15 यानी कितना हो गया, 60 डिग्री सेल्सियस का चेंज आया, ठीक है। यानी आपने कितना हीट दिया, आपको पूछ रहा है ये कि ये जो 0.5 केजी पानी है जो तापमान 15 डिग्री सेल्सियस था जो अब 75 डिग्री सेल्सियस में बदल गया, तो उसके लिए कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी। तो यहाँ पानी है तो हमें पता है स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर, ठीक है, 1 कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, इसलिए क्वेश्चन में नहीं दिया। तो हमें क्या पता है कि 1 ग्राम पानी का तापमान 1 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करने के लिए 1 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होती है। तो यहाँ कितना ग्राम है, तो देखिए यहाँ पे है आपका 0.5 केजी, तो 1000 से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, 500 ग्राम। तो यहाँ मल्टीप्लाई किए 500, तो 500 ग्राम इधर हो गया। 500 ग्राम पानी का तापमान कितना इंक्रीज करना है आपको, 60 डिग्री सेल्सियस करना है। तो 60 डिग्री सेल्सियस करना है तो 60 गुना 500 कैलोरी आ गया, यानी कितना आ गया, 1 2 3 6 5 30, यानी 30,000 कैलोरी ऊष्मा, या फिर अगर बात करेंगे तो 30 किलो कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होगी। ये तो पहला मेथड हो गया, समझ में आया ना। 1 ग्राम पानी का तापमान 1 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करने के लिए 1 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होती है। तो आपको दिया गया था 0.5 केजी, केजी में नहीं लेंगे, इसका यूनिट हम लोग किसमें बदलेंगे, ग्राम में। ग्राम में बदलने के लिए 1000 से मल्टीप्लाई किए तो 5000 ग्राम पानी आया। कितना हमें इंक्रीज करना है, 60 डिग्री सेल्सियस। चेंज कितना हुआ, 60 डिग्री सेल्सियस का ना, 15 से 75 हुआ, तो कितना इंक्रीज करना है, 60 डिग्री सेल्सियस। तो 60 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करने के लिए 60 गुना 500, बस इसको कैलकुलेट कर लीजिए। फॉर्मूला होता है इसका, हमें पता है M C delta T. Mass दिया हुआ है 0.5 केजी, तो केजी को ग्राम में चेंज कर दिए, 1000 ग्राम हो गया, ठीक है, मल्टीप्लाई कर दिए। स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर होता है 1 calorie per gram degree Celsius. Change in temperature कितना है आपका, 60 degree Celsius. Degree Celsius degree Celsius, gram से ये ग्राम कट गया, इसको सॉल्व कर लीजिए, यहाँ से कट गया तो 500 और 60 यानी कि 30,000, ठीक है ना, 30,000 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होगी, ठीक है, समझ में आ गया। तो देखिए आज यहाँ पे ख़त्म करेंगे, अभी इसका एक और पार्ट आएगा। देखिए अभी हमने क्या क्या सीख लिया, पहले इसको समझिए, क्योंकि एप्लीकेशन में ज़्यादा बड़ा वीडियो डालना सही नहीं है, आप लोग भी थोड़ा सा डीमोटिवेट हो जाते हैं बड़े वीडियो, 30 मिनट का लेक्चर काफ़ी होता है। एक हमने समझ लिया लैटेंट हीट को अप्लाई करना, पहले तो कंसेप्ट क्लास में समझा, अभी हमने न्यूमेरिकल बना लिया लैटेंट हीट का, फिर स्पेसिफिक हीट को कंसेप्चुअली समझ लिया और फिर इसका हम लोग न्यूमेरिकल कर लिए। यूनिट को भी चेंज कर लिए, मास ग्राम में केजी में रख करके भी, यहाँ भी ग्राम और केजी दोनों को रख करके कर लिए, ठीक है।
अब हम लोग इन दोनों का कॉम्बिनेशन पढ़ेंगे, ठीक है ना। कल जो सेकंड पार्ट आएगा, पहले तो हम लोग इन दोनों का कॉम्बिनेशन पढ़ेंगे, ठीक है। कॉम्बिनेशन में हम लोग जीरो डिग्री सेल्सियस बर्फ़ लेंगे और फिर फाइनल जो होगा उसी कल के ही क्लास में बर्फ़ का हम लोग माइनस चार डिग्री सेल्सियस, माइनस दस डिग्री सेल्सियस स्टार्ट करेंगे और फिर सौ डिग्री सेल्सियस स्टीम में ले जाके सॉल्व करेंगे। वो जब करेंगे तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। दैट्स ऑल, यहाँ तक की चीज़ें रहेगी। बाकी जो इंटरेस्टेड हैं स्टूडेंट बहुत जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। साइंस यकीन मानिए CBT-1 ही नहीं CBT-2 भी काफ़ी अच्छा कर दूंगा आपका। हालांकि CBT-2 में और भी इससे थोड़े से ऊपर लेवल पे चीज़ें पढ़नी है। बाकी आप एक बार देख लें कंटेंट की क्वालिटी, चीज़ें की समझ आपको हो रही है या नहीं, उसके बाद ही आप ज़रूर एक बार आपको ज्वाइन करना भी चाहिए, ठीक है। बाकी कितनी सारे डेमोज हैं आप देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।